Hello friends, welcome to my channel Shiwani's foods. आज हम बनाएंगे dal gosht. अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएं मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए। dal gosht बनाने के लिए मैं कुकर में डाल रही हूँ फोर टेबल स्पून ऑयल। ये कुकिंग ऑयल ये कोई भी आप ले सकते हैं। उसमें मैं कुछ Garam Masala डालूँगी और इसे अच्छे से पहले मिला ले रही हूँ थोड़ा एक मिनट के लिए। उसके बाद मैं इसमें दो प्याज डाली हूँ। देखिए मैं ये लंबे लंबे स्लाइस में काटी थी। इसे अच्छे से पकाऊंगी मैं। इसे मुझे एकदम लाल नहीं करना है, इसे तब तक पकाना है कि ये पिंक कलर का ना हो जाए। तो इसे मैं धीरे धीरे ऐसे ही पकाती रहूँगी। देखिए प्याज पकना स्टार्ट हो चुका है और प्याज का कलर भी बदल गया है। तो अब मैं इसमें टमाटर डालूंगी। ये एक मैं एक टमाटर ली हूँ, इसे मैं छोटे छोटे पीस में काट दी थी। और फिर मैं इसे अच्छे से मिलाऊंगी और टमाटर को मैं पकाऊंगी। टमाटर को मुझे इसे अच्छे से पका के इसमें गलाना है। तो इसके लिए मैं इसे थोड़ी देर के लिए कवर कर दूंगी, दो मिनट के लिए। दो मिनट हो चुका है तो देखते हैं टमाटर हमारा पक चुका है। तो इसे अच्छे से फिर से मैं मिलाऊंगी और इसमें मैं टेबल एक tablespoon ginger garlic paste मिलाऊंगी और फिर इसे मुझे एक मिनट तक मिलाना है। मसाला पक चुका है देखिए। तो इसमें अब मैं मटन मिलाऊंगी। तो इसमें मैं 500 ग्राम मटन डाल रही हूँ। इसे फिर से एक बार अच्छे से मिलाऊंगी, इसमें सारा मसाला आपस में मिल जाए। इसे हमें तब तक भूनना है कि जब तक जी मटन का कलर थोड़ा बदल ना जाए। देखिए मटन का कलर बदल चुका है। तो इसमें अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर एक टीस्पून, Red chilli एक टीस्पून, नमक अपने स्वाद अनुसार लीजिए। Mutton masala आप कोई भी ले सकते हैं, डेढ़ टीस्पून मैं डाली हूँ। इसे मैं अच्छे से फिर मिलाऊंगी। मसाले को थोड़ी देर तक अच्छे से भूनना है। ये मैं एक से दो मिनट तक मिला रही हूँ। फिर मैं इसमें chana dal डालूंगी। इसे मैं पंद्रह बीस मिनट के लिए पानी में डाल के छोड़ दी थी। तो अब मैं इसे कुकर में डाल दे रही हूँ।
ये मैं एक कप पूरा दाल ली हूँ। फिर से इसे अच्छे से मिलाना है और मैं इसमें दो कप पानी डालूँगी। पानी आपको ज़्यादा ही डालना है क्योंकि chana dal में पानी का ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है तो पानी हमें ज़्यादा डालना होगा। इसमें मैं चार हरी मिर्च डाल रही हूँ और मैं धनिया पत्ती डालूँगी और मैं Garam Masala ½ टीस्पून डाली हूँ और एक बार इसे अच्छे से मिला के फिर मैं इसे कवर कर दूँगी। देखिए, मैं इसे कवर कर दे रही हूँ। अब इसे मैं मीडियम फ्लेम पे सात से आठ सीटी लगवाऊँगी। Dal gosht हमारा बन के तैयार है तो मैं इसे अभी निकालती हूँ, दिखाती हूँ कि ये कैसा बना है। देखिए, अच्छे से बन चुका है। तो इसे एक बार मैं मिला के बाउल में निकालती हूँ। देखिए, ये इतने अच्छे से बना है ये। देखने में भी काफ़ी टेस्टी है ये। इसे आप चपाती के साथ, नान के साथ या चावल के साथ इसे आराम से खा सकते हैं। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएँ और लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन दबाएँ मेरे अगले वीडियो के अपडेट के लिए।